सबसे और पहली खबर और बड़ी खबर आ रही है माइक्रोसॉफ्ट के बिंग से कि Chat GPT को उसने ओन किया, इन्वेस्ट किया। हमें लगा नहीं था इतना जल्दी होगा, लेकिन अब उनके बिंग सर्च इंजन में Chat GPT आ चुका है। यानी कि एज ब्राउजर और बिंग सर्च इंजन में Chat GPT की इंटेलिजेंस आ चुकी है। आप उससे बड़े-बड़े क्वेश्चंस पूछ सकते हैं और उनके वो आंसर सटीक देगा। अब गूगल से आगे निकलता हुआ नजर आ रहा है in terms of AI search engine. Bing बहुत ही स्मार्ट हो चुका है। मैंने कभी सोचा भी नहीं था यार इतनी जल्दी ये लोग Chat GPT को अपने सर्च इंजन में डाल देंगे। सो Chat GPT का दिमाग अब बिंग सर्च इंजन में घुस चुका है। माइक्रोसॉफ्ट के बहुत सारे प्रोडक्ट में Chat GPT एक्टिवली काम कर रहा है, मतलब वो बहुत ज़्यादा स्मार्ट हो चुका है और गूगल के लिए बहुत बड़ा चैलेंज अब सामने खड़ा हुआ है। इसी चीज़ का जवाब देते हुए अब ये जो सेकंड खबर है कि गूगल अपने लैम्डा पावर्ड बार्ड को लेकर आ गया है, जो कि इंटरनेट पर जो भी कंटेंट है उसका इस्तेमाल करके आपके बड़े-बड़े क्वेश्चंस के आंसर देगा with the help of AI. So ये गूगल का जवाब है बार्ड। अब ये देखना है कि बार्ड या Chat GPT वाला बिंग कौन अच्छा परफॉर्म करता है। यहां पर मुझे ये लगता है कि बार्ड जो कि अपने सारे कंटेंट इंटरनेट से लेगा वो ज्यादा पावरफुल होने वाला है, because internet पे नॉलेज इंफॉर्मेशन बहुत ज्यादा है, जबकि ऐसे किसी एआई से जो कि एक बार ही डेटा फीड करके बनाया गया हो। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि Chat GPT को स्मार्ट नहीं किया जा सकता। एक्चुअली Chat GPT खुद भी अपने आप से स्मार्ट हो सकता है इंटरनेट के रिसोर्सेज से अपनी नॉलेज को गेन करके, क्योंकि इंटरनेट खुला हुआ है, ये किसी की जागीर नहीं है। सो ये तगड़ा कंपटीशन है और इसी से टेक में एआई की जो रेस है वो अब शुरू हो चुकी है। जितनी भी कंपनियां होंगी वो सब एआई का इस्तेमाल करेंगी। अब ऐसे दिन आने वाले हैं जब मशीनें, सर्च इंजन सब इंसानों की तरह बात करना शुरू कर देंगे। मतलब हम, हम फ्यूचर वाले साइंस, टेक्नोलॉजी और उस वर्ल्ड में अब एंटर करने ही वाले हैं और काफी हद तक कर भी चुके हैं। साइंटिस्ट और रिसर्चर्स ने और जो टेक्नोलॉजी में बनाने वाले लोग हैं उन्होंने आर्टिफिशियल स्किन बनाई है और वो इंसानी स्किन से भी ज्यादा सेंसिटिव है। सो that mean कि अगर हम तो किसी चीज को टच करके ऐसे फील कर पाते हैं, वो अगर पास भी आती है कोई चीज तो उसको भी सेंस कर लेती है। सो टेक्निकली देखा जाए तो वो इंसानी स्किन से ज्यादा सेंसिटिव है। इसको इस्तेमाल किया जा, जाने वाला है ऐसे किसी इंसान के ऊपर या जानवर के ऊपर टेस्टिंग करने के लिए, मुझे नहीं पता क्यों बनाई जा रही है, बट रोबोट के ऊपर लगा के फिर उसे चीजें सेंस कराई गई तो वो फैब्रिक, मेटल, प्लास्टिक हर चीज को छू के आइडेंटिफाई कर पा रहा था कि वो क्या चीज छू रहा है। सो that means ये जो टच वाला सेंस है ये अब रोबोट्स में आने लगा है, तो ये भी बहुत अच्छी बात है। आजकल सब कुछ स्मार्ट हो रहा है। अगला अपडेट निकल कर आ रहा है व्हाट्सएप से कि चार पांच नए फीचर व्हाट्सएप ले गया है कि आप स्टेटस में वॉइस लगा सकते हैं, स्टेटस अपने इंडिविजुअल स्टेटसेस को किस किस को दिखाना चाहते हैं वो सेलेक्ट कर सकते हैं, स्टेटस पे आप इमोजी रिएक्ट कर सकते हैं। ये सारी चीजें निकल कर आ रही हैं। और एक डेवलपमेंट फेज में भी एक फीचर है जिसके बारे में खबर आ रही है कि आप शेड्यूल कर सकते हैं कॉल्स को अपने ग्रुप में।
जैसे कि अगर आप किसी को ग्रुप मीटिंग वगैरह करना चाहते हैं उसको शेड्यूल कर सकते हैं, और भी मेंबर उस वक्त पे ज्वाइन हो जाएंगे और आपकी कॉल शुरू हो जाएगी, देन आप ग्रुप कॉल्स वगैरह कर पाओगे। तो ये व्हाट्सएप की तरफ से भी अपडेट आ रहा है। मैंने कहा था ना एआई की रेस शुरू हो चुकी है और पोए नाम का, POE नाम का जो एक एआई चैटबॉट है वो कोरा ने निकाल दिया है। क्योंकि कोरा के पास भी, कोरा जो क्वेश्चन आंसर करने की साइट होती है जहां पर आप क्वेश्चन बोल सकते पूछ सकते हैं, उसके जवाब लिखते हैं लोग, उसके पास भी एआई है, चैटबॉट है। मैंने कहा था ना एआई की रेस शुरू हो चुकी है। जैसे मेगापिक्सल वॉर हुई थी ना कैमराज में, बस जो मोबाइल कैमराज हैं उसमें सबको ही बस मेगापिक्सल बढ़ाने के बारे में बात कर रहा था, ऐसे ही अब एआई आने लगा है, हर चीज में एआई आएगा। मार्क माय वर्ड्स, अब हर टेक कंपनी अपने प्रोडक्ट्स में, अपने फोन्स में, हर वेबसाइट में, सब जगहों पर एआई ही लाने वाली है। मेटावर्स अब बहुत पीछे निकल जाएगा। अब नेक्स्ट बिग थिंग जो है वो एआई है। सो अगर आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में करियर बनाना चाहते हैं तो आपकी तो चांदी चांदी है मेरे दोस्त। अगला अपडेट निकल कर आ रहा है फोन पे से कि फोन पे अब सिंगापुर, यूएई, मॉरिशस, नेपाल और बहुत सारे जगहों पर यूपीआई पेमेंट सपोर्ट करेगा। मतलब अगर इन कंट्रीज में आप घूमते हो या इन कंट्रीज में अगर आप रहते हो आसपास, तो आप यूपीआई पेमेंट कर सकते हो फोन पे की मदद से। ये इसलिए संभव हो पाया है कि यूपीआई ने खुद एक्सटेंड कर दी अपनी सर्विसेज अपनी नेबरिंग कंट्रीज में, इंडिया की नेबरिंग कंट्रीज में। तो भाई अब बार बार कहीं ऐसे नेपाल वगैरह घूमते हो वहां भी आप क्यूआर कोड स्कैन करके फोन पे या यूपीआई भीम ऐप ये इस्तेमाल कर सकते हो। बहुत अच्छी खबर है कि इंडिया का पेमेंट गेटवे अब बाहर की कंट्रीज में भी काम कर रहा है। ये बहुत कम देश हैं जो अचीव कर पाए हैं। नॉर्मली क्या होता है, किसी का पेमेंट क्यूआर है, क्यूआर कोड है, कुछ भी है, वो उनके कंट्री में ही चलता है, बाहर के देशों में नहीं चलता है। लेकिन इंडिया के साथ ऐसा हो रहा है तो ये बहुत अच्छा। अगली और आखिरी खबर निकल कर आ रही है जियो से कि जियो अब औसतन दिन के हिसाब से 11 सिटीज, 10 सिटीज, 3 सिटीज, 5 सिटीज ऐसे ऐड करते ही चला जा रहा है। 236 या 200 कितनी सिटीज को कवर कर चुका है, जिसमें अभी लेटेस्ट उत्तर प्रदेश के वाराणसी की तो बात हो गई थी, अभी गोरखपुर की बात हुई है, तो गोरखपुर में रहते हो तो वहां 5G आ चुका है। साउथ की बहुत सारी जगहों पे आ चुका है। आपको कंप्लीट लिस्ट चाहिए तो आप गूगल पे जस्ट सर्च मार दो जियो सिटीज या, तो उसमें आपको पता चल जाएगा। दिन के बहुत रैपिडली बढ़ा रहा है, तो मुझे लगता है कि ये इसके अंत से पहले पहले ही, साल के अंत से पहले पहले ही कर देगा लॉन्च सब जगह। और मैं कंपैरिजन तो कर चुका हूं, अगर आपने नहीं देखा है जियो का और एयरटेल के 5G को मैंने साइड बाय साइड कंपेयर किया है, तो आप इससे पिछली वीडियो देख सकते हैं जहां पर मैंने क्लियरली आपको बताया है। ये थी टेक्नोलॉजी की न्यूज़ की टेक्नोलॉजी की दुनिया में चल क्या रहा है। अब आज जानते हैं हम आज के टेक टर्म के बारे में। का वर्ड है CLI, जिसे कहते हैं कमांड लाइन इंटरफेस। जैसे आप अपना कंप्यूटर चलाते हो ना, माउस से चलाते हो, GUI, GUI होती है जिसे ग्राफिकल यूजर इंटरफेस कहा जाता है। यहां से कंप्यूटर चलाना बहुत आसान है। जैसे विंडोज में आप कुछ भी देख रहे हो, ऐसे ड्रैग व्रैग कर रहे हो, उसका UI है, यूजर इंटरफेस है, ग्राफ, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस है, उसे चलाना आसान है।
स्टार्टिंग में कंप्यूटर्स GUI पे नहीं बने थे, मतलब ऐसे आप इजीली देख के नहीं, वो सिर्फ टाइप करके ही इस्तेमाल कर सकते थे। इसके लिए आपको कमांड्स वगैरह याद करनी पड़ती थी। अगर आपको कमांड्स याद नहीं होती थी तो आप कंप्यूटर इस्तेमाल नहीं कर सकते थे। तो इसी को कहते हैं कमांड लाइन इंटरफेस। जैसे लिनक्स का जो टर्मिनल है वो CLI है, CMD है जो CLI है। सो ये होता है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और एथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज़ के तीन एथिकल हैकिंग कोर्सेज है जो कि आसान भाषा में आपको एथिकल हैकिंग सिखा देंगे। आप साइबर सिक्योरिटी में आगे बढ़ सकते हैं। यहाँ पर हम किसी को हैक करने की बात नहीं कर रहे हैं, बल्कि खुद को प्रोटेक्ट करने की और अपने लव्ड वंस को प्रोटेक्ट करने की बात कर रहे हैं। सो मेक श्योर आप उस चीज़ को भी जरूर चेक करें। चैनल के साथ जुड़े रहें, सब्सक्राइब करें और मैं बताऊँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.